यूपी के उत्तरप्रदेश के उन नाव जिले में छीर चाड के मामले में पॉसको कोड पहुँचे एक व्रिद्ध से वहां तैनात एक महला सिपाही ने घूस ली और अब उसका ये वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है हम आपको कुछ भी पताएं उससे पहले आप ये वीडियो देख लीजिए आपको बता दें कि व्रिद्ध के साथ मौजूद एक वक ने ये वीडियो बना लिया और उसे सोशल मीडिया पर वारल कर दिया इस वीडियो के वाइरल होने के बाद S.P. ने महिला सिपाही को सस्पेंड कर दिया है आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि गले में गमच्छा डाले नीली शर्ट और काली पैंट पहने एक व्यक्ति महिला सिपाही राधा तेवारी के पास पहुंचता है और जीप से कुछ रुपए निकाल कर उन्हें थमाता है महिला सिपाही ने हाट टेबल के नीचे कर रुपए गिने और उन्हें रैक में रख दिये इसके बाद घूज देने वाले व्यक्ति के इशारे पर उठकर कोई फाइल चेक की वीडियो वायरल होने के बाद एस्पी अविनाश पांड ने सीओ सिटी करपा शंकर से मामले की रिपोर्ट तलग की जिसके बाद महिला सिपाही को सस्पेंड कर दिया गया